Hello friends, this is Madhu and welcome to our YouTube channel Aim with Madhu. दोस्तों आज discuss करेंगे CTET का पेपर जो फरवरी 2015 में आया था, उसके evs के पोर्शन को discuss करेंगे। इससे पहले हम 2011, 12, 13 और 14 में आए CTET में आए evs के पोर्शन को discuss कर चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और साथ में ही हम NCERT से CONTENT भी कवर कर रहे हैं, आप उसे भी प्लेलिस्ट से जाकर चेक कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन में आकलन के लिए उपकरण और तकनीकें हैं? यहाँ पर कुछ तकनीकें दी हुई है, आपको बताना है कि प्राथमिक स्तर पर इनमें से कौन सी तकनीकें सही है। तो फर्स्ट है परियोजना कार्य, सेकंड है क्षेत्र भ्रमण, थर्ड है जर्नल लिखना और फोर्थ है विचार मानचित्रण। तो इनमें से बताना है कि कौन-कौन सी सही है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि फर्स्ट और सेकंड, परियोजना कार्य सही है और क्षेत्र भ्रमण, क्योंकि हम प्राथमिक स्तर पर यानी कि प्राइमरी लेवल पर बच्चों को असाइनमेंट्स भी देते हैं ताकि बच्चे जो एक्टिविटी होती है उनमें इन्वॉल्व रहे। और सेकंड क्षेत्र भ्रमण तो सबसे अच्छा मेथड होता है evs सिखाने के लिए बच्चों का, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिजोरम में की जाने वाली झूम खेती के विषय में निम्नलिखित कथनों का अध्ययन कीजिए। अब यहाँ पर झूम खेती के बारे में कुछ पॉइंट दिए हुए हैं, आपको बताना है कि इनमें से कौन-कौन से पॉइंट सही है। तो ए पॉइंट है कि एक फसल को काटने के पश्चात भूमि को कुछ वर्षों तक खुला छोड़ देते हैं। बी है, इस भूमि पर उगने वाले बांस और खरपतवार को काटकर जला दिया जाता है। सी है, बीज बोने से पहले भूमि की गहरी जुताई की जाती है। डी है, एक ही खेत में तीन चार भिन्न भिन्न प्रकार की फसलें उगाई जाती है। और ई है, आवश्यकता अनुसार रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का उपयोग भी किया जाता है। तो इनमें से कौन-कौन से पॉइंट सही है यह बताना है। फर्स्ट पॉइंट है कि फसल को काटने के पश्चात भूमि को कुछ वर्षों तक खुला छोड़ देते हैं, ये आपका पॉइंट सही है। सेकंड है कि इस भूमि पर उगने वाले बांस और खरपतवार को काटकर जला दिया जाता है, ये भी सही है। थर्ड है, बीज बोने से पहले भूमि की गहरी जुताई की जाती है, ये पॉइंट आपका गलत है क्योंकि बीज बोने से पहले भूमि की गहरी जुताई नहीं की जाती, हल्का सा मिट्टी को हिलाकर उसमें बीज छिड़क दिए जाते हैं। डी है कि एक ही खेत में तीन चार भिन्न भिन्न प्रकार की फसलें उगाई जाती है, ये भी आपका पॉइंट सही है। और ई है, आवश्यकता अनुसार रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का उपयोग भी किया जाता है, ये पॉइंट आपका गलत है क्योंकि जब खेत में जो बांस और खरपतवार उगता है उसको जला देते हैं, उसकी जले हुए की जो राख होती है वही उसमें किस चीज़ का काम करती है? उर्वरक यानी कि खाद का काम वही करती है। तो आपका ई पॉइंट भी इसमें गलत होगा। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है ऑप्शन सेकंड यानी कि ए, बी और डी पॉइंट। थर्ड क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण से उन प्रक्रिया आधारित कौशलों को बढ़ावा दिया जाना चाहिए जो पूछताछ आधारित प्रत्यक्ष अनुभवों के केंद्र बिंदु है। निम्नलिखित में से कौन सा एक ऐसा कौशल नहीं है? आपके ऑप्शन है पूर्वानुमान, निर्धारण, निष्कर्ष निकालना या फिर अवलोकन। आपको बताना है कि पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण से उन प्रक्रिया आधारित कौशलों को बढ़ावा मिलना चाहिए जो पूछताछ आधारित प्रत्यक्ष अनुभवों के केंद्र बिंदु है। तो इसका आंसर होगा निर्धारण। मतलब कि जो चीज पहले से ही निर्धारित है तो पूछताछ का इसमें कोई मतलब नहीं रह जाता। पूर्वानुमान भी आप डिस्कशन में पूर्वानुमान भी लगा सकते हैं, निष्कर्ष भी निकाल सकते हैं और चीज़ों को ऑब्जर्व भी कर सकते हैं, यानी कि उनका अवलोकन भी किया जा सकता है। तो थर्ड का होगा ऑप्शन सेकंड, यानी कि जो चीज़ पहले से निर्धारित है तो उसका कोई मतलब नहीं है कि उसकी पूछताछ की जाए। फोर्थ क्वेश्चन है, या, राधा विभिन्न प्रकार के यात्रा टिकटों का उपयोग करती है। ऐसे टिकटों के उपयोग से निम्नलिखित में से किस संकल्पना पर प्रभावपूर्ण ढंग से चर्चा की जा सकती है? आपको यहाँ पर कुछ पॉइंट दिए हुए हैं, आपको बताना है कि यात्रा के जो टिक, टिकट होते हैं उनमें से किस संकल्पना पर प्रभावपूर्ण ढंग से चर्चा कर सकते हैं हम टिकट के उपयोग को लेकर। तो ए पॉइंट है, अलग-अलग साधनों से यात्रा करने पर यात्रा की लागत भी भिन्न होती है। बी है, यात्रा की लागत उस वाहन द्वारा प्रयुक्त ईंधन पर निर्भर करती है। सी है, सार्वजनिक परिवहन से एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए हमें टिकट चाहिए। और डी है, आरक्षण प्रक्रिया की समझ। तो आपको बताना है कि हम जो टिकट का उपयोग करते हैं इनमें से कौन सी ऐसी संकल्पना है जिससे हम, जिस पर प्रभावपूर्ण ढंग से हम चर्चा कर सकते हैं। तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन है, अलग-अलग साधनों से यात्रा करने पर यात्रा की लागत भी भिन्न-भिन्न होती है। बिल्कुल इस पर चर्चा की जा सकती है। आप बच्चों से पता कर सकते हैं कि अगर कोई ट्रेन से जाता है तो वह टिकट, जो टिकट है वह कितने रुपए का है, टिकट के बारे में पूछ सकते हैं। और बस से जाता है, बस के टिकट की कीमत अलग होती है। तो ये सभी चीज़ों पर चर्चा की जा सकती है। बी है कि यात्रा की लागत उस वाहन द्वारा प्रयुक्त ईंधन पर निर्भर करती है। ये पॉइंट पर हम चर्चा नहीं कर सकते क्योंकि ऐसा नहीं है कि जो लागत है यात्रा की वह वाहन के ईंधन पर निर्भर करे, क्योंकि जो रिक्शा है, रिक्शा कोई व्यक्ति चलाता है वह वाहन के ईंधन पर डिपेंड नहीं होती। उसका जो किराया होता है वह जो व्यक्ति रिक्शा चला रहा है उसके श्रम पर निर्भर करता है। ठीक है, तो बी पॉइंट पर नहीं। सी है, सार्वजनिक परिवहन से एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए हमें टिकट चाहिए, इस पर भी हम चर्चा कर सकते हैं।
डी है आरक्षण प्रक्रिया की समझ। हम प्राथमिक स्तर की बात कर रहे हैं यहाँ पर, आरक्षण प्रक्रिया की समझ ये बच्चों के लेवल का टॉपिक नहीं है, हम इस पर discuss नहीं कर सकते। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन थर्ड, यानी कि ए और सी। अलग अलग साधनों से यात्रा करने पर यात्रा की लागत भी भिन्न होती है और सार्वजनिक परिवहन से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए हमें टिकट चाहिए। हम इन दोनों पॉइंट पर चर्चा कर सकते हैं। फिफ्थ है कि प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों को मानचित्र शिक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति सर्वाधिक उपयुक्त प्रतीत होती है। अब यहाँ पर कुछ आपको पॉइंट्स दिए हुए हैं, आपको बताना है कि प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों को मानचित्र पढ़ाने के लिए सबसे अच्छा मेथड इनमें से कौन सा है। फर्स्ट पॉइंट है अध्यापक द्वारा सामपट पर मानचित्र बनाना और शिक्षार्थियों को विभिन्न स्थानों की स्थिति बताने के लिए कहना। सेकंड है शिक्षार्थियों को निर्देश देना कि वे घर से भारत का मानचित्र लेकर आए। थर्ड है शिक्षार्थियों को एटलस दिखाना और विभिन्न स्थानों की स्थिति बताने के लिए कहना। फोर्थ है शिक्षार्थियों की सहायता करना कि वे अपने ही संकेतों का उपयोग करते हुए अपने निकटतम परिवेश का मानचित्र बनाएं तथा वस्तुओं की सापेक्ष स्थिति और दिशा पर ध्यान केंद्रित करें। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन फोर्थ, यानी कि जो शिक्षार्थी है वह अपने संकेतों का उपयोग करते हुए जो उनका निकटतम परिवेश है उसका मानचित्र बनाकर जो वस्तुएं हैं उनकी सापेक्ष स्थिति और दिशा पर ध्यान केंद्रित करे। कुल मिलाकर इसमें कहने का मतलब यह है कि जो शिक्षार्थियों की शिक्षा है वह उनकी डेली लाइफ से जोड़ी जा रही है। ठीक है, तो फोर्थ फिफ्थ का होगा ऑप्शन फोर्थ। सिक्स्थ क्वेश्चन है, कक्षा पाँच की अध्यापिका माहिका चाहती है कि उसके विद्यार्थी आसपास के पौधों का अवलोकन करें। सार्थक अधिगम के लिए उसे बच्चों को क्या करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए? आपके ऑप्शन है समझना कि पौधे भी सजीव होते हैं, सेकंड है समझना कि पौधे हमारे लिए उपयोगी होते हैं, थर्ड है अधिकतम पौधों के नाम लिखना और फोर्थ है उनकी ऊंचाई, पत्तियों, गंध और उगने के स्थानों में अंतर का अवलोकन करना। अब जो शिक्षिका है वह क्या करना चाहती है? वह चाहती है कि जो विद्यार्थी है अपने आसपास के पौधों का अवलोकन करे। इसके लिए वह उन्हें कैसे प्रोत्साहित कर सकती है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन फोर्थ, यानी कि ऊंचा उनकी ऊंचाई, पत्ती, गंध और उगने के स्थानों में अंतर का अवलोकन करें। इससे बच्चे एक्टिव होकर सीखेंगे, उसमें एक्टिव होकर पार्टिसिपेट करेंगे तो उनका सीखना भी ज़्यादा होगा। सेवंथ क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पहलू सबसे महत्वपूर्ण होना चाहिए? आपके ऑप्शन है क्रियाकलाप संचालित करना तथा कौशलों का विकास करना, सेकंड है आकलन में सफलता प्राप्त करना, थर्ड है विज्ञान की आधारभूत संकल्पनाओं को समझना और फोर्थ है कि सीखने वाले को प्राकृतिक और सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण से जोड़ना।
तो सेवन्थ का आंसर होगा ऑप्शन फोर्थ, यानी कि जो बच्चे सीखने वाले हैं, यानी कि जो बच्चे हैं उन्हें उनके प्राकृतिक और सामाजिक सांस्कृतिक वातावरण से जोड़ना, यानी कि जो सीखना है बच्चे का, जो बच्चों को सिखा रहे हैं वह उनके डेली लाइफ से जोड़ना। ये पॉइंट तो आपको ईवीएस के जो पेडागोजी है उसमें बार-बार देखने को मिलेगा कि बच्चों को उनकी डेली लाइफ से जोड़कर सिखाया जाए। तो सेवन्थ का होगा ऑप्शन फोर्थ। एट्थ क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर मानचित्रांकन सिखाने से शिक्षार्थियों में निम्नलिखित में से किस कौशल को बढ़ावा मिलता है? आपके ऑप्शंस है, फर्स्ट है साफ सुथरे रेखांकन, सेकंड है गणनाएं और अनुमान, थर्ड है माप के अनुसार चित्रण और फोर्थ है सापेक्ष स्थिति और दिशाबोध की जानकारी। आपको बताना है जो मानचित्रांकन है यानी कि मैप को सिखाने के लिए शिक्षार्थियों में किस कौशल को बढ़ावा मिलता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन फोर्थ, यानी कि सापेक्ष स्थिति और दिशाबोध की जानकारी। मैप से बच्चे क्या सीखेंगे? किसी स्थान की स्थिति और उसके दिशा के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षाओं में पर्यावरण के लिए निम्नलिखित सभी सामान्य उपागमों का अनुपालन किया जाना चाहिए, केवल इसे छोड़कर। अब यहाँ पर कुछ उपागम दिए हुए हैं, एक को छोड़कर सभी जो उपागम हैं उनका पर्यावरण की कक्षा में अनुपालन किया जाना चाहिए। तो कौन-कौन से उपागम है? फर्स्ट है मूर्त से अमूर्त, सेकंड है सरल से कठिन, थर्ड है स्थानीय से वैश्विक और फोर्थ है अमूर्त से मूर्त। आपको बताना है कि कौन सा एक इसमें से सही नहीं है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि केवल फोर्थ, यानी कि अमूर्त से मूर्त। अब फर्स्ट है मूर्त से अमूर्त। बच्चों को जब हम सिखाएंगे, पहले जो चीज़ प्रत्यक्ष रूप से बच्चों के सामने है उससे सिखाते हुए चलेंगे और फिर बच्चे कल्पना शक्ति का जब बच्चों में विकास हो जाएगा तो वे अमूर्त चीज़ों के बारे में भी चिंतन कर पाएंगे। सेकंड है सरल से कठिन। आपको भी पता है पहले बच्चों को हम सरल चीज़ें सिखाते हैं, उसके बाद कठिन पर आते हैं। थर्ड है स्थानीय से वैश्विक। ये भी सही है क्योंकि पहले हम उनकी जो स्थानीय है यानी कि डेली लाइफ से चीज़ों को जोड़ते हैं, उसके बाद वैश्विक चीज़ों के बारे में आते हैं। फोर्थ गलत है, ऐसा नहीं है कि पहले आप बच्चों को अप्रत्यक्ष चीज़ों के बारे में बताएंगे, उसके बाद जो प्रत्यक्ष है उसके बारे में बताएंगे। तो नाइन्थ का होगा ऑप्शन फोर्थ, यानी कि अमूर्त से मूर्त। ये जो उपागम है ये सही नहीं है, इसका अनुपालन नहीं किया जाना चाहिए। टेंथ क्वेश्चन है, निम्नलिखित तालिका का अध्ययन कीजिए। यहाँ पर एक टेबल बनी हुई है जिसमें पेट्रोल का मूल्य और डीजल का मूल्य दिया हुआ है लीटर में, और जून 2007 में कितना मूल्य था और फिर दिसंबर 2014 में कितना मूल्य हो गया, ये इस टेबल में दिया हुआ है।
तो पहले हम देखते हैं पेट्रोल का मूल्य जून 2007 में सैंतालीस रुपये और चौहत्तर पैसे था। उसके बाद जो दिसंबर 2014 में कितना हो गया, इकसठ रुपये तैंतीस पैसे हो गया। डीजल कितना बढ़ा, डीजल जून 2007 में पैंतीस रुपये इक्कीस पैसे था और दिसंबर 2014 में पचास रुपये इक्यावन पैसे हो गया। इसके बाद हमें बताना है उपयुक्त तालिका का अध्ययन करने के बाद कक्षा पाँच के विद्यार्थी देवमीत ने अपनी नोटबुक में यह लिखा। फर्स्ट पॉइंट है कि पेट्रोल डीजल की अपेक्षा अधिक महंगा ईंधन है। सेकंड है पेट्रोल की अपेक्षा डीजल के मूल्य में वृद्धि का प्रतिशत अधिक है। थर्ड है डीजल सस्ता है इसलिए सार्वजनिक परिवहन इस पर चलता है। और फोर्थ है डीजल पेट्रोल से सस्ता ईंधन है, लोगों को डीजल वाली गाड़ियां खरीदनी चाहिए। तो निम्नलिखित में से कौन सा इसमें सही है? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि थर्ड और फोर्थ। जो थर्ड और फोर्थ पॉइंट दिए हुए हैं वे निष्कर्ष है। अब थर्ड में है कि डीजल सस्ता है इसलिए सार्वजनिक परिवहन इस पर चलना चाहिए, मतलब इसलिए सार्वजनिक परिवहन जो है वह इस पर चलता है, तो यह तो एक निष्कर्ष ही हुआ। और फोर्थ है कि डीजल पेट्रोल से सस्ता ईंधन है, लोगों को डीजल वाली गाड़ियां खरीदनी चाहिए, ये भी एक निष्कर्ष है। तो टेंथ का हुआ ऑप्शन बी, यानी कि थर्ड थ्री तथा फोर इसमें निष्कर्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 यानी कि एनसीएफ 2005 ने कक्षा एक और दो के लिए पर्यावरण अध्ययन के किसी पाठ्यक्रम या पाठ्यपुस्तक की संस्तुति नहीं की है। इसके लिए सबसे उपयुक्त कारण है। आपके ऑप्शन है पाठ्यक्रम का भार कम करने के लिए, सेकंड है पर्यावरण अध्ययन केवल कक्षा तीन से आगे की कक्षाओं के लिए है, थर्ड है कक्षा एक और दो के शिक्षार्थी पढ़ना लिखना नहीं जानते, और फोर्थ है संदर्भयुक्त अधिगम परिवेश प्रदान करना। तो जो कक्षा एक और दो है उसमें पर्यावरण अध्ययन की जो पाठ्य पुस्तक है वह नहीं है। तो एनसीएफ इस चीज़ की संतुति क्यों नहीं करता? क्योंकि वह चाहता है कि शिक्षक बच्चों को संदर्भयुक्त अधिगम परिवेश प्रदान कराए। ठीक है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक अध्यापक को कक्षा चार के विद्यार्थियों को हमारे देश के भोजन की सांस्कृतिक विविधताएं पढ़ानी है। इस विषय को पढ़ाने के लिए सर्वोत्तम विधि निम्नलिखित में से क्या है? आपके ऑप्शंस है विभिन्न प्रकार की खाने की चीज़ों के चित्र वाले फ्लैश कार्ड दिखाएंगे, सेकंड है अपने देश के विभिन्न राज्यों के विभिन्न लोगों द्वारा खाए जाने वाले विविध भोजनों के बारे में विद्यार्थियों को एक प्रोजेक्ट दे, थर्ड है विद्यार्थियों से पूछे कि उन्होंने क्या खाया है उसके बाद चर्चा करें, और फोर्थ है विद्यार्थियों से कहे कि वे अपने परिवार के भोजन के बारे में सूचना एकत्रित करें।
तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सेकंड, यानी कि अपने देश के विभिन्न राज्यों के विभिन्न लोगों द्वारा खाए जाने वाले विभिन्न भोजन के बारे में विद्यार्थियों को एक प्रोजेक्ट दे। जब बच्चों को प्रोजेक्ट मिलेगा, बच्चों को प्रोजेक्ट दिया जाएगा, तो बच्चे उसमें प्रोजेक्ट के लिए विभिन्न लोग जो क्या-क्या खाते हैं उन चीज़ों को खोजेंगे, उन चीज़ों के बारे में सीखेंगे, खोजेंगे, तो बच्चा एक्टिव रहेगा। तो इससे सक्रिय अधिगम होगा, बच्चे का जो लर्निंग है वह सक्रिय रूप से लर्निंग होगी। तो ट्वेल्थ का होगा ऑप्शन सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि हम पक्षियों का अवलोकन करते हैं तो हम यह पाते हैं कि अधिकांश पक्षी अपनी गर्दन अत्यधिक हिलाते हैं। इसका कारण यह है कि आपके ऑप्शन है अधिकांश पक्षियों के नेत्र स्थिर होते हैं और घूम नहीं सकते। सेकंड है इनके कान ढके होते हैं और वे उड़ सकते हैं। थर्ड है पक्षियों के दो नेत्र होते हैं। और फोर्थ है कि इनके नेत्र दो भिन्न भिन्न वस्तुओं को एक ही समय पर फोकस कर सकते हैं। तो आपको बताना है कि जो पक्षी होते हैं वे अपनी गर्दन अत्यधिक क्यों हिलाते हैं, इसका कारण क्या है? इसका कारण है कि जो पक्षियों के नेत्र होते हैं उनकी जो आंखें होती है वह स्थिर होती है, वह घूम नहीं सकती, इसी वजह से वह अपनी गर्दन हिलाकर इधर-उधर देखते हैं। फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, रीना आम पसंद करती है, वह इन्हें जाड़े के लिए संरक्षित करना चाहती है। निम्नलिखित में से कौन सा तरीका संरक्षण के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? फर्स्ट है अचार और आम पापड़, सेकंड है जूस तैयार करना और वायुरोधी डिब्बे में संचित करना, थर्ड है प्लास्टिक के थैले में रखना और फोर्थ है रेफ्रिजरेटर में संचित करना। तो आपको बताना है कि आम को प्रिजर्व करने के लिए सर्दियों के में आम को प्रिजर्व कैसे कर सकते हैं, क्योंकि आम गर्मियों में आते हैं और सर्दियों तक उन्हें प्रिजर्व करने के लिए कौन सा मेथड इसमें से सबसे सही होगा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट, यानी कि अचार और आम पापड़ बनाना। फिफ्टींथ क्वेश्चन है, केरल के निकटवर्ती राज्य है। आपको बताना है केरल से जो लगते राज्य कौन-कौन से हैं, केरल के साथ सीमा कौन-कौन से राज्य बनाते हैं। फर्स्ट है तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश, सेकंड है कर्नाटक और महाराष्ट्र, थर्ड है आंध्र प्रदेश और कर्नाटक और फोर्थ है कर्नाटक और तमिलनाडु। तो कौन-कौन से निकटवर्ती राज्य है केरल के? कर्नाटक और तमिलनाडु। आप मैप को भी ज़रूर अपना तैयार कर लीजिए। भारत के, आप एक भारत का ब्लैंक मैप लीजिए, उसमें अपने आप खुद जो राज्य हैं उन्हें लोकेट करिए, आपको राज्यों की लोकेशन याद हो जाएगी। इससे हर बार सीटेट में एक या दो क्वेश्चन मैप से आपका ज़रूर आता है, तो आप अपना मैप तैयार कर लीजिए। ठीक है, यहाँ आपके 15 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं, बाकी के बचे हुए 15 क्वेश्चन हम इससे नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने व्हाट्सएप स्टडी ग्रुप में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें।